Hey guys, welcome back to Garam Gossips. आज मैं आपके लिए Sirkanta ये Web Series के बारे में रिव्यू और hot scenes के टाइमिंग के बारे में डिटेल आपको बताने वाला हूँ। सो इनिशियली हम जाएंगे इसके बेसिक Castline पे, उसके बाद डिटेल्स पे, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे इसके hot scenes के टाइमिंग के ऊपर और लास्ट में हम जाएंगे इसके बेसिक Storyline पर। सो लेट्स आते हैं इसके Castline के ऊपर। इसमें रॉय अंगना ने यंग राजलक्ष्मी का रोल प्ले किया है एंड सोहानी सरकार ने राजलक्ष्मी जो बड़ी होती है उसका रोल प्ले किया। सो लेट्स कम अपॉन इसके डिटेल्स के ऊपर। ये रिलीज हुई थी फोर्टीन ऑफ अप्रैल 2022 को। इसके टोटल नौ एपिसोड रिलीज हो चुके हैं। इसके एम डी रेटिंग 6.9 है आउट ऑफ 10। इसकी स्टाइल ड्रामा और रोमांस में आती है। इसकी लैंग्वेज ऑफ ओरिजिन बंगाली है। इसका ओ टी टी प्लेटफॉर्म Hoichoi है एंड इसकी जो एवरेज लेंथ है एपिसोड की वो 35 टू 40 मिनट्स पर डिफर करती है। So let's come upon its hot scenes के टाइमिंग के ऊपर। इसका पहला हॉट सीन आता है एपिसोड टू में six minutes and forty four seconds पे श्रीमा भट्टाचार्य का एक पैशनेट लिप लॉक सीन दिखाया गया। नेक्स्ट आता है एपिसोड टू में seventeen minutes and thirty six seconds में अंगना रॉय का एक पैशनेट आउटफिट सीन दिखाया गया। नेक्स्ट आता है एपिसोड टू में nineteen minutes and forty seconds पे अंगना रॉय का एक पैशनेट अफेक्शन सीन दिखाया गया। नेक्स्ट आता है एपिसोड थ्री में five minutes and fifty one seconds में अंगना रॉय का एक पैशनेट स्माइल क्लिप सीन दिखाया गया। नेक्स्ट आता है एपिसोड थ्री में seventeen minutes and zero one seconds पे सुहानी सरकार का एक passionate smack lip scene and passionate petting scene दिखाया गया स्विमिंग पूल में। नेक्स्ट आता है एपिसोड फोर में eight minutes and eleven seconds में अंगना रॉय का एक पैशनेट स्मैक लिप सीन दिखाया गया। नेक्स्ट आता है एपिसोड फोर में eight minutes and thirty four seconds पे सुहानी सरकार का एक पैशनेट स्मैक लिप सीन दिखाया गया। नेक्स्ट आता है एपिसोड फोर में seventeen minutes and twenty one seconds में सुहानी सरकार का एक passionate smack lip scene passionate petting scene दिखाया गया। नेक्स्ट आता है एपिसोड फाइव में two minutes and seventeen seconds पे सुहानी सरकार का एक पैशनेट पेटिंग सीन दिखाया गया। नेक्स्ट आता है एपिसोड फाइव में twenty one minutes and twenty nine seconds पे श्रीमा भट्टाचार्य का एक पैशनेट आउटफिट सीन दिखाया गया। नेक्स्ट आता है एपिसोड सिक्स में fourteen minutes and eighteen seconds पे सुहानी सरकार का एक पैशनेट पेटिंग सीन दिखाया गया। नेक्स्ट आता है एपिसोड थ्री में ट्वेंटी सिक्स मिनट्स पे सुहानी सरकार का एक पैशनेट स्मैक लिप सीन दिखाया गया। नेक्स्ट आता है एपिसोड सेवन में seven minutes and nineteen seconds पे सुहानी सरकार का एक passionate smack lip scene passionate petting scene दिखाया गया। नेक्स्ट आता है एपिसोड एट में twenty three minutes and eighteen seconds पे सुहानी सरकार का एक passionate smack lip scene passionate petting scene दिखाया गया। और लास्ट आता है एपिसोड नाइन में eight minutes and forty eight seconds पे सुहानी सरकार का एक passionate smack lip scene passionate affection scene दिखाया गया है। So let's come up on its basic story line के ऊपर। सो इसकी बेसिक Storyline एक लड़की से शुरू होती है जो बचपन में एक लड़के का क्लास ले रही होती है और बाद में एक टाइम ऐसा आ जाता है जैसे कि वो उससे उम्र से बड़ी होती है, क्योंकि वो छोटे बच्चों की क्लास लेती है, पर उसका जो एक बच्चा था, वो बहुत ही ज़्यादा पैशनेट था उसके लिए। तो एक बार ऐसा सिनेरियो हो जाता है कि वो उसके प्यार में बहुत ही अलग फील करने लगता है। तो वो अफेक्शन होता है या प्यार होता है, वो हमें बाद में पता चलेगा। पर स्टार्टिंग में उसे एक अलग फीलिंग होने लगती है उसके लिए। तो एक टाइम पर वो जब कपड़े चेंज कर रही होती है, तब वो उसे गलती से देख लेता है। वो एक अफेक्शन टाइप का सीनेरियो उसके सामने हो जाता है। तो बाद में एक बार वो उसके बॉयफ्रेंड के साथ देख ले तो बहुत ज़्यादा जलस फील करने लगता है। तो वो उसके बॉयफ्रेंड के जाकर बोलता है कि मैं बता दूँगा उसके पिताजी को। तो जब उसे बात पता चल जाती है तो उसे बहुत ज़्यादा एक टाइप का गुस्सा आता है उसके ऊपर। ये कौन है जिसने मेरे बॉयफ्रेंड के जा के ये सब कुछ बोल दिया। तो बहुत ज़्यादा उससे गुस्सा करते पर बाद में उसे पता भी चल जाता है कि ये जो लड़का है वो बहुत मेरे लिए फ्रस्ट्रेशन खड़ा कर सकता है। पर वो उससे पढ़ाना छोड़ती नहीं है, इसलिए उसका जो अफेक्शन है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और उसी टाइम पर एक अडल्ट जो पार्ट है, जब वो दोनों एक अडल्ट होते हैं तो अभी का पार्ट उसे दिखाया जाता है कैसे फ़र्स्ट टाइम वो एक फ़ैशन डिज़ाइनर होता है लाइफ में। तो फ़ैशन डिज़ाइन में वो उसे मिलता है गलती से। तो गलती से मिलने के बाद वो कैसे इंट्रोड्यूस करता है, क्या उसे शेयर करता है क्या क्या बातें उनमें होती है, वो सब कुछ वो उसे याद आ रही होती है। तो इसी वजह से वो एक अलग जोन में चला जाता है, वो बहुत नशा करने लगता है क्योंकि वो उसे भुला नहीं पाया कभी भी। फिर बाद में फिर से चाइल्डहुड का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर वो पढ़ता है। तब वो कुछ ना कुछ बहाना करके उस टीचर के यहाँ जाने का सिर्फ़ बहाना ढूंढता है, जब नोट्स रह गया है या ये कुछ सिखाना है या कभी भी छुट्टी हो तो भी वो वहाँ पर चला जाता है। तो इसीलिए एक टाइप का एक अलग फील लड़की के भी मन में आता है, क्योंकि एक लड़का इतना डेडिकेटेडली उसे एक टाइप से प्यार कर रहा होता है। तो उसको वो मना नहीं कर पाती क्योंकि हर एक लड़की प्यार की भूखी होती है। तो इस वजह से वो भी एक टाइप का उससे ध्यान देने लगती है। एक टाइप का अटेंशन, एक टाइप का एक अलग रिएक्शन वो उसे देना चालू कर देती है। और एक टाइम पर बारिश में गलती से वो दोनों एक दूसरे के करीब आकर एक प्यारा सा मोमेंट शेयर करते और वो मोमेंट वो कभी नहीं भूल सकता। तो इस वजह से बाद में एक अलग अडल्ट पार्ट दिखाया गया है। अडल्ट पार्ट यानी कि कैसे वो अडल्ट हो जाते तब वो दोनों एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करने लगते और वो गलती से वही जगह पर जाते हैं जहाँ पर उन्होंने बारिश में टाइम स्पेंड किया था। तब ऐसा पार्ट हो जाता है कि वो दोनों भी वहाँ पर फिर से एक गुड मोमेंट, करीब वाला मोमेंट्स पे टाइम स्पेंड करते हैं और वहाँ से फिर से जो अडल्ट एज की जो टाइमलाइन है वहाँ पर वो दोनों एक साथ आ जाते हैं। तो वो घूमने चले जाते हैं, वहाँ पर टाइम स्पेंड करते उसी के साथ उसके जो एक्सेस थे उनके साथ भी वो टाइम स्पेंड कर रहा होता है। ऐसे सिनेरियो में वो चल रहा होता है, पर वो कभी भी उसके लाइफ में कुछ चेंजेस नहीं कर पाता क्योंकि वो एक स्ट्रगलिंग एक्ट्रेस होती है। तो जो भी टाइम पर वो जाती है तब वो कुछ ना कुछ अलग ही सीन करके आती है। जैसे कि इस पार्ट में दिखाया गया कि वो एक बुड्ढे के साथ एक टाइम स्पेंड करके आती है, उसके साथ स्विमिंग पूल में उतर जाती है। तो ऐसे सिनेरियो में वो बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट होता है कि वो क्या करे, इसलिए वो बहुत ही ज़्यादा नशा करता है और नशा करने के बाद उसे कुछ होश ही नहीं होता कि वो क्या कर रहा है। तो इसीलिए वो एक पार्ट आगे आगे मुड़ जाता है और वो उसे बात करना बंद कर देता है। और जब कहानी लास्ट तक आ जाती है तब बहुत ज़्यादा एक उसे पता चल जाता है कि बहुत ज़्यादा वो ऑब्सेस है उसके लिए, पर वो कुछ नहीं कर सकती क्योंकि वो उसके लिए एक अलग ही फील कर रहा होता है और वो भी अपना करियर सेट करने के लिए वो चीज़ें कर रही होती है। तो ये सब कुछ इस Web Series में बताया गया है। तो अच्छी Web Series, अगर आपको यह Web Series देखना हो तो Hoichoi ये एक ऐप है, तो वहाँ पर आप देख सकते हो और बाकी का तो आपको ये बता ही देगा।
थैंक्स वीडियो पूरा देखने के लिए। Next hot and spicy video के लिए कल मिलते हैं। Same time same channel but different subject के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.